तो दोस्तों जब आप इसको ठीक कर लेंगे, उसके बाद जब आप इस pendrive को लगाएंगे तो यहाँ पर आपकी जो pendrive है वो ऐसे डिटेक्ट कर जाने वाली है। जैसे यहाँ पर देख सकते हो आप अल्ट्रा डिवाइस लिस्ट आ चुका है, तो ऐसे आपकी जो pendrive है वो फिर डिटेक्ट कर जाएगी। दोस्तों अगर आपका tv भी pendrive को डिटेक्ट नहीं कर पा रहा है या आप pendrive लगाते हो और उसमें शो नहीं करती है, तो आज की वीडियो देखने के बाद आपको ये जो सोल्यूशन है वो मिल जाएगा कि किस तरीके से आपकी pendrive वर्क करेगी। बहुत ही ईजी फिक्स है जो कि आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ।
नमस्कार दोस्तों, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है कि जो आपकी pendrive है उसको आपने अपने पीसी से कनेक्ट कर लेना है, क्योंकि पीसी में आपको आपकी pendrive शो करेगी। जैसे कि यहाँ पर मैंने अपनी pendrive कनेक्ट कर ली है तो यहाँ पर मेरे को पीसी में शो कर रही है। तो इसके बाद गाइज यहाँ पर आपको जाना है प्रॉपर्टीज़ में, बट उसके पहले यहाँ पर आपको जो भी इसमें गाइज डाटा है उसको बैकअप कर लेना है, क्योंकि अभी हम इसको फॉर्मेट करने वाले हैं। तो इसका जो भी डाटा है, आपको कोई भी इंपॉर्टेंट डाटा हो सकता है, वो डिलीट होने वाला है। तो सबसे पहले ये सारा आपने सेलेक्ट कर लेना है, इसको कर लेना है कॉपी। कॉपी करने के बाद एक बैकअप फोल्डर बनाकर वो वाला डाटा वहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो अभी मैं यहाँ पर आपको पेस्ट करके दिखा रहा हूँ, आप अपना पेस्ट कर लीजिएगा। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है। ये आपकी यूएसबी ड्राइव है जो कि आप देख सकते हो बत्तीस जीबी टोटल मेमोरी होती है। यहाँ पर आपको twenty eight point six GB के आसपास शो कर रही है। तो यहाँ पर आपको अपने राइट क्लिक करना है और यहाँ से जाना है गाइज प्रॉपर्टीज़ में। सबसे पहले आपको चेक करना है, पहले आपको मैं चेक करके बताता हूँ कि होता क्या है। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो गाइज, यहाँ पर फाइल सिस्टम शो करता है। तो ये इसकी सिस्टम होते हैं, तीन तरह के होते हैं ये। तो इनमें से कई बार क्या होता है कि आपका जो tv है हो सकता है कि किसी एक को सपोर्ट ना करे, बट जो बाकी हैं उनको सपोर्ट कर जाए। तो वो चीज़ कैसे चेंज करनी है मैं वो भी बताता हूँ। तो यहाँ पर फैट थर्टी टू है, तो यहाँ पर और भी हो सकते हैं, तो उसको चेंज कैसे करना है, यहाँ पर एन टी एफ एस भी हो सकता है और एक्स फैट भी हो सकता है। तो वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। तो अब जब आपने एक बार अपना बैकअप क्रिएट कर लिया, उसके बाद आपने यहाँ पर वैसे ही राइट क्लिक करना है और यहाँ पर फॉर्मेट का ऑप्शन होता है, तो यहाँ पर जाना है। अब गाइज अगर आपके यहाँ पर फॉर्मेट का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है, यहाँ पर जीरो जीरो यहाँ पर तो देखो, तो गाइज यहाँ पर और भी कई प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। जैसे कई लोगों को यहाँ पर गाइज कोई मेमोरी दिखती नहीं, जैसे यहाँ पर अभी आपको स्पेस फ्री भी दिख रही है और टोटल साइज भी दिख रहा है। अगर आपका वो केस है तो गाइज उसके लिए मैंने दूसरी वीडियो बना दी है, उसको मैं आपको बता दूंगा कि किस तरीके से उसको फॉर्मेट करना है। बट यहाँ पर गाइज जहाँ पर आपको सब कुछ क्लियर दिख रहा है, सिर्फ आपको यहाँ पर tv में आपकी pendrive नहीं दिख रही, उस चीज़ की वीडियो बना रहा हूँ। जो बाकी प्रॉब्लम है उनके लिए वीडियो मैं दूसरी बना दूंगा। तो यहाँ पर गाइज कई तरह के ऑप्शन हो सकते हैं, वो चीज़ आप ध्यान से वीडियो देख लीजिए। तो यहाँ पर आपको फॉर्मेट पर जाना है। फॉर्मेट पर जाने के बाद ये जो ऑप्शन है ये आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर आपकी सबसे ऊपर कैपेसिटी शो करेगी और यहाँ पर फाइल सिस्टम शो करेगा, जो कि अभी आप देख सकते हो मेरा फैट थर्टी टू है। कई लोगों का ये भी काम नहीं करता, वैसे तो ये यूनिवर्सल है। ज़्यादातर लोगों का क्या होता है, यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जा रहे हैं। एक्स फैट, काफ़ी ज़्यादा लोगों का यहाँ पर एक्स फैट होता है जो कि tv में सपोर्ट ही नहीं करता, किसी भी tv में नहीं करता। तो यहाँ पर आपको इसको चेंज करके फैट थर्टी टू कर देना है। अगर आपका इस पर भी आपका tv नहीं काम करता है तो आपको यहाँ पर गाइज एन टी एफ एस कर देना है।
एन टी एफ एस और ये फैट थर्टी टू, ये दोनों एक्सचेंज करके आप चेक कर सकते हो। अगर आपका पहले फैट थर्टी टू था तो एन टी एफ एस कर लीजिए, अगर पहले एन टी एफ एस था तो फैट थर्टी टू कर लीजिए। और यहाँ पर आपको कोई छेड़खानी नहीं करनी है। उसके बाद क्विक फॉर्मेट को ऐसे ही रहने देना है और यहाँ पर स्टार्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप स्टार्ट के बटन पर क्लिक करोगे तो ये आपको वार्निंग देगा कि फॉर्मेटिंग आपका सारा डाटा डिलीट कर देगी, इसलिए आपको बैकअप फोल्डर बना दिया था। ओके कर देंगे तो जो भी होगा यहाँ पर वो आपका फॉर्मेट हो जाएगा। और अब आप उसको अपने कोई भी इसमें एक आधी छोटी सी वीडियो डाल के दस बीस एम बी की, सौ एम बी तक की चेक कर लीजिए कि क्या अब आपकी जो pendrive है वो आपकी tv में शो कर रही है या नहीं। तो गाइज आप सबके लिए एक और चीज़ जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है जो कि मैं आपको बताना चाहूँगा। तो यहाँ पर आपके पास तीन ऑप्शन होते हैं फाइल सिस्टम के अंदर, बट यहाँ पर गाइज अगर आपकी pen drive N T F S और फैट थर्टी टू दोनों को सपोर्ट करती है तो आप एन टी एफ एस सेलेक्ट कीजिए, क्योंकि इसमें क्या है, इसमें आप चार जी बी से बड़ी कितनी भी बड़ी फाइल आप अपनी pendrive में डाल सकते हो। एक जैसे सिंगल फाइल है, मान लीजिए दस जी बी की है तो आप वो भी अपनी pendrive में डाल सकते हो, बीस जी बी की है वो भी अपनी pendrive में डाल सकते हो। बट अगर आप गाइस सेलेक्ट करते हो फैट थर्टी टू या किसी वजह से सिर्फ आपका जो सिस्टम है वो फैट थर्टी टू ही सपोर्ट करता है, आपके tv में फैट थर्टी टू के अलावा कोई और नहीं चलता, तो गाइस आप चार जी बी से बड़ी फाइल अपनी pendrive में नहीं डाल सकते हो। इस चीज़ का ध्यान रखना, बहुत से लोगों को ये प्रॉब्लम आती है। तो हो सकता है अगर आपकी अगर जो tv है अगर वो सपोर्ट करती है एन टी एफ एस को तो इसको ही करिएगा, क्योंकि आपको बड़ी फाइल्स देखनी है, बड़ी बड़ी पिक्चर क्वालिटी देखनी होती है, जैसे मूवीज़ होती हैं, तो अगर आप ज़्यादा क्लैरिटी वाली देखोगे तो भाई चार जी बी के ऊपर जाना नॉर्मल सी बात है। तो यहाँ पर एन टी एफ एस जो है ये वाली अगर आप करके इसको फिर फॉर्मेट करते हो तो ये और चलती है आपकी tv में, तो ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा। अगर भाई ये नहीं चलती है और फैट थर्टी टू ही चलती है तो आप चार जी बी से बड़ी फाइल नहीं डाल सकते हो अपनी pendrive में। वैसे तो 99% लोगों का गाइस जो प्रॉब्लम थी वो यहीं पर सॉल्व हो जाएगी, बट अगर फिर भी आपकी pendrive tv में शो नहीं करती है तो उसके लिए भी मैं आपको बताता हूँ। तो वहाँ पर गाइस पार्टीशन होती है pendrive की, तो अगर आपने कभी भी अपनी जो pendrive है उसको गाइस उससे विंडोज़ इंस्टॉल की है, उसको आपने एक बूटेबल pendrive बनाया है, जो कि मेरे साथ होता है कई बार। अब मेरी आदत है बहुत से पंगे लेने की, बहुत सी चीज़ें छेड़खानी करने की, तो उस वजह से मेरे को ये प्रॉब्लम हुई है। अगर गलती से आप भी वो हो, जो कि पाँच परसेंट लोग ही होंगे ज़्यादा ज़्यादा, अगर आपने अपनी pendrive को कभी बूटेबल pendrive बनाया था तो वहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, तो वहाँ पर गाइज एक सॉफ्टवेयर होता है रूफूज, जिसकी मदद से आप उसको ठीक कर सकते हो। तो वहाँ पर गाइज आपको डाउनलोड करना पड़ेगा रूफूज, उसका मैं लिंक आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। जब आप डाउनलोड कर लेते हो गाइज तो आपको ऐसे डाउनलोड होके आ जाता है। तो इस सॉफ्टवेयर को आपको क्लिक कर देना है, डबल क्लिक कर दीजिए आप। तो गाइज ये जो सॉफ्टवेयर है ये आपका स्टार्ट हो जाएगा। ये कुछ आपको ऐसा दिखाई देता है। तो गाइज यहाँ पर आपका जो रूफू सॉफ्टवेयर है वो स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ से आप अपनी pendrive को सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ से आपकी pendrive सिलेक्ट हो गई। उसके बाद यहाँ पर बूट सिलेक्शन है, तो यहाँ पर गाइज आपने नॉन बूटेबल पर क्लिक कर देना है, क्योंकि आपने इसको बूटेबल नहीं बनाना। तो इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपनी पार्टीशन स्कीम भी चेंज कर सकते हो। तो ये जो एम बी आर लिखा हुआ है और जी पी टी, नॉर्मली जो आपकी pendrive होती है वो एम बी आर को सपोर्ट करती है, बट जब हम इसको बूटेबल pendrive बनाते हैं तो आप इसको जी पी टी भी कर देते हो। तो ये चीज़ें कई बार चेंज होती हैं। तो यहाँ से भी आपकी जो pendrive है अगर आपने जी पी टी कर दी है तो ये वाला ऑप्शन जो है जी पी टी वाला, तो आपकी ये tv में शो नहीं करती है। तो ये चीज़ मेरे साथ हुई थी, मैंने अपनी pendrive को बूटेबल pendrive बनाया और उसके बाद मेरे को डेढ़ से दो साल लग गए गाइस ये चीज़ ढूंढने के लिए। तो अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम आई है तो इसको गाइस यहाँ से फिर से इसको एम बी आर पर सिलेक्ट कर दीजिएगा और उसके बाद गाइस यहाँ से फैट थर्टी टू रहने दीजिएगा और बस यहाँ से ये आप देख सकते हो स्टार्ट पर क्लिक कर दोगे और आपकी जो फॉर्मेट है वो pendrive हो जाएगी और फॉर्मेट होने के बाद वो आपकी tv में दिखने लग जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ गाइज ये जो आपको कंप्लीट वीडियो था, मेरे को ये चीज़ जानने के लिए गाइज डेढ़ से दो साल लग चुके हैं, बट आपको मैंने ये छोटी सी वीडियो जितनी भी मिनट की होगी इतने में आपको बता दी है। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा क्योंकि ऐसी बहुत सी हेल्पिंग वीडियोस होती हैं जो मैं आपके लिए इस चैनल पर लेकर आता रहता हूँ। तो Youtuber Shiva को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।